रवीवार वरत विधी कैसे रखा जाता है रवीवार का वरत जाने पूजा विधी और धार्मिक महत्व महा रवीवार कब है दो हजार चौविज में रवीवार वरत विधी कैसे रखा जाता है रवीवार का वरत जाने पूजा विधी और धार्मिक महत्व भादो का इत्वार महा रवीवार वरत कब है दो हजार चौविज सूरे की जिस रवीवार वरत को करने से व्यक्ति को सौभागे औरोग का अशिर्वाद मिलता है उसकी विधी नियम और धार्मिक महत्व क्या है ये जानने के लिए जरूर देखे ये वीडियो संडे फास्ट हिंदू धर में रवीवार के दिन की जाने वाली पूजा का बहुत अधिक महत्व बताया गया है हिंदू मानेता के मुताविक रवीवार के दिन सुरे देवता की पूजा करने का विधाने जोतिस के अनुसार सुरे देव को अन्य सभी ग्रहों का राजा माना जाता है यदि आपकी कुंडली में सुरे से जुड़ा कोई दोस हो तो रविवार के दिन सुरे देव की पूजा करने और वरत रखने से लाफ राप्त होता है सुरे देव की अराधना करने से जीवन में सुख सौभागे की प्राप्ती होती है आईए जानते हैं क्या है रविवार पूजा का धार्मिक महत्म और व्रत का सही तरीका रविवार व्रत और पूजा की विधिर रविवार के दिन भगवान भासकर की किरपा पाने के लिए सुरे उदे से पहले उठकर शनान कर ले इसके बाद सबसे पहले साफ लोटे में जल ले कर सुरे देव को अर्ग देव फिर पूझा अस्थल पर लाल चटाई या कोई भी लाल वस्त बिचा कर बैठे और भगवान सुरे देव की पूझा अरंब करे इसके बाद सुरे देव के बीज मंत्र की पांच माला का जाब करें उसके बाद रविवार व्रत की कथा और आधिते हिडे सुरोत का पाठ करें अगवान सुरे नरायन को धूप, अक्षत, दूध, लाल फूल और जल अर्पित करने का विशेश फल माना गया है रविवार की पोजा में सुरे देव को लाल चंदन अर्पित करने के वाद प्रशाद के रूप में अपने माथे पर लगाना चाहे सुरे देव की परिक्रमा एक स्थान पर खरे होकर दी जाती है ऐसे में आप जहां खड़े हैं उसे स्थान की परिकर्मा करेए रवीबार वरत में क्या खाए और क्या ना खाए रवीबार के वरत में गूर के साथ गेवुं की रोटी अथवादलिया खाने का विधान है इस वरत में नमक का सेवन बिल्कुल नहीं किया जाता है पैसे में इस खाने पीने में नमक न डाले और न किसी माध्यम से इसे ग्रहन करें इसमें तेल भी वरजित है और साम धलने से पहले ही खाया जाता है जब आपके रविवार वरत का संकल पूरा हो जाए तो उध्यापन करते समय कम से कम चार ब्रह्मनों को भोजन कराए और उनका अशिरवाद पाने के लिए लाल वस्त्र, फल, मिठाई, फूल, नारियल, आधी दक्षना में दे रविवार वरत का महत्व सनातन परंपड़ा के अनुसार जीवन में यश, वैवव, सुक, समरिधी पाने के लिए सुरे देवता की अराधना करना शुभ माना जाता है रविवार का वरत करना सुरे की किरपा पाने और सुखी स्वस्त और सम्मानित होने का उत्तम उपाई माना जाता है धार्मिक मानेता के अनुसार भगवान सुरे की पुजा करने से कुंडली दोस्त दूर होता है और नकारात्म कुर्जा आपसे दूर रहती है फादो के आइत बार महा रवीवार बरका रवीवार कब है 2024 में 2024 में महा रवीवार 15 सितंबर दिन रवीवार 2024 को मनाया जाएगा कैसा लगा आप सभी को हमारा ये वीडियो प्लीज कमेंट्स करके जरूर बताइएगा अगर आप मेरी चैनल पे पहली बार आयो तो प्लीज में चैनल को लाइक सब्सक्राइब है सेर करना बिल्कुल नबोना थैंक्स पर वाचिंग कीप सपोर्ट